Raipur से एक बड़ा अपडेट आपको बता दें, कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। Gorelal Barman कांग्रेस छोड़कर JCCJ में शामिल हो गए हैं। 2018 में कांग्रेस के उम्मीदवार थे Gorelal Barman और पामगढ़ से वो टिकट की मांग कर रहे थे। जब टिकट उन्हें मिला नहीं तब वो JCCJ में शामिल हो चुके हैं। तो कांग्रेस को Chhattisgarh में एक और बड़ा झटका। पिछले बार पामगढ़ से जो प्रत्याशी थे Gorelal Barman, उन्होंने कांग्रेस का दामन छोड़कर अब वो JCCJ में शामिल हो गए हैं। सौरभ सिंह परिहार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सौरभ, एक बड़ा झटका कांग्रेस को माना जा सकता है इसे, क्योंकि 2018 में कांग्रेस के प्रत्याशी थे, नुकसान हो सकता है कांग्रेस को।
आ, बिल्कुल देखिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा। जिस तरीके से कई सीटों पर जो है कांग्रेस के जो नेता हैं, चाहे पदाधिकारी हों या विधायक हों, आ, दो विधायक तो पहले ही हैं, अनूप नाग और किस्मत लाल नंद। इसी तरीके से आप देखिए कि Gorelal Barman जो 2018 में कांग्रेस के प्रत्याशी थे पामगढ़ में और महज 3000 वोटों से ही हारे थे। और अभी देखिए आपकी कुछ देर पहले JCCJ कांग्रेस के अध्यक्ष जो है अमित जोगी और ने उन्हें पार्टी प्रवेश कराया है। आप ये भी देख सकते हैं कि इन्होंने भी गमछा पहन लिया है। और अभी तक जो है जोगी कांग्रेस ने लगभग ऐसे आठ से दस नेता जो या तो बीजेपी के हो या तो कांग्रेस के हो, उन बड़े नेताओं को शामिल कराया है। सीधा पूछते हैं Gorelal Barman जी से, आखिर आपने पार्टी क्यों छोड़ी?
मैंने पार्टी इसलिए छोड़ी, आदमी के जीवन में हक, न्याय और मान सम्मान और स्वाभिमान सबसे बड़ी चीज़ होती है। हम अगर इस मानव समाज में अपनी Chhattisgarh में या देश,
कांग्रेस ने क्यों नहीं दिया, ये सीधी सीधी बात करिए ना।
कांग्रेस ने क्यों नहीं दिया है वो वो जाने। मैं तो कांग्रेस को 20 साल अपना समय दिया हूँ। जब से Chhattisgarh राज्य बना है, आदरणीय अजीत जोगी जी ही मुझे कांग्रेस प्रवेश करवाए थे, तब से मैं कांग्रेस को 20 साल अपना समय दिया हूँ। और 20 साल समय देने के बाद 2008 में मुझे पहले बार टिकट दी, 2013 में मेरी टिकट काटी, यही शेषराज हरवंश थे प्रत्याशी। मैंने एक शब्द विरोध नहीं किया, मैंने उनका काम किया।
ठीक है, ठीक है, अब आप जो है पामगढ़ से JCCJ के कैंडिडेट होंगे, क्या लग रहा है कि आप जीत जाएंगे, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी है?
मैं अवश्य जीतूंगा, क्योंकि ये मेरी लड़ाई नहीं, ये पामगढ़ विधानसभा के आम जनता की मान सम्मान और स्वाभिमान की लड़ाई है। वहाँ के मतदाता और नेता एक साल तक बोलते रहे कि हमें स्थानीय प्रत्याशी चाहिए, स्थानीय प्रत्याशी चाहिए। मैं अंतिम तक लड़ाई लड़ा हूँ। आज रात को मैं दिल्ली से वापस आया हूँ। कांग्रेस के बड़े से बड़े हाईकमान को मैंने कहा, लेकिन उन्होंने ध्यान नहीं दिया।
अमित जोगी जी, 2018 में आपकी वजह से ही हारे थे। आपने पामगढ़ में बीएसपी और JCCJ अलायंस उतारा था, 3000 से हरा दिया आपने। आप अब इसी कैंडिडेट को, जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे, अब JCCJ के कैंडिडेट होने वाले, आखिर राजनीति, खासकर आपकी राजनीति को कैसे देखें?
देखिए, ये कोई मेरे लिए कैंडिडेट नहीं है, ये मेरे बड़े भाई हैं और हम दोनों ने अपना राजनीतिक सफ़र लगभग एक साथ ही शुरू किया। दोनों ही एक ही गुरु के शिष्य हैं मेरे पिताजी ने, तो ये मेरे बड़े भाई भी हैं, मेरे गुरु भाई भी हैं और इनसे मेरा बहुत गहरा लगाव।
तो बिल्कुल सौरभ, जिस तरह से अमित जोगी भी बता रहे हैं और Gorelal Barman भी बता रहे हैं कि कांग्रेस से टिकट मिला नहीं और अब उन्होंने JCCJ का दामन थाम लिया। इसी तरह की तस्वीर कुछ कल सरायपाली में देखने को मिली थी, जब कांग्रेस के विधायक जो पचपन हजार वोट से जीत कर आए थे कांग्रेस की तरफ से, उन्हें इस बार टिकट नहीं मिला और किस्मत लाल नंद भी JCCJ का दामन थाम चुके हैं और यही हाल पामगढ़ में Gorelal Barman का भी है। शुक्रिया सौरभ आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।